पोटेशियम, जिंक और मेगनीशियम की खान कहा जाने वाला यह अंजीर आपके शरीर के लिए होता है बेहत लाबकारिक इसके सेवन से आपको होते हैं अनेक स्वास्त लाब जाने कौन-कौन से नेकिन उससे पहले हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर बिल्कुल मत करना भूलें दोस्तों फाइबर और कैलशियम प्रिशूर मातरा में पाए जाने के कारण अंजीर आपके शरीर के लिए बेहत उप्योगी माना गया है या आपके नकेवल मुटापे को कम करता है बड़कि फाइबर अधिक होने से या वेट कंट्रोल के लिए भी सेवन करने में सबसे की गोजा जाना बेहत जरूरी होता है यह उससे आपको पूर्ण लाप देता है साथ ही इसके निमें सेवन से आपके शजीर की कमजोरी भी दूर होती है और आपका सरीर हस्ट पुस्ट होता है अंजीर महिलाओं के लिए बेहत उप्योगी माना गया है खासकर मासिक धर्म के दिनों में ऐसे में उन्हें दर्द और पीड़ा से यह आराम दिलाता है साथ ही शरीर में कून की कमी को दूर करता है यदि आपका मोनोपॉस हो गया है और आपके पीड़र्स बंद हो चुके हैं तो ऐसे में भी अंजीर का सेवन करने से आपके शरीर में हर्मोनल इंबैलंस दूर होता है यदि मास्टित धर्म में भी असंतुलन है तो भी आपको निमित रुप से अंजीर का सेवन करना चाहिए यह आपके ब्लड शुबर लेविल को भी कंट्रोल करता है आपकी बॉड़ी में मवजिव कोर्नोजेनिक एसिट को यह कंट्रोल करता है जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का भी कारण बनता है साथ ही टाइट टू डायबिटिक पेशेंट के लिए यह बेहट लापकारी है ऐसा करने से आपको डायबिटीस का खत्रा तो कम होता ही है साथ ही यह आपके हिर्दय को भी स्वस्त्र रखता है और दिल की बीमारियों से आपको बचाता है नेमित रूप से इसका सेवन करने से आपको एंटी ऑक्सीडेंट भून भी इसका मिलता है जो आपके सरीर की इमनिटे को भी काफी गैस, कब जो ऐसीडिटी है तो भी अंजीर आपके लिए बेहत लापकारी है यदि आपको काफी लंबे समय तक भोजन करने के बाद भी पचने की समस्या होती है या खटी डाकार या ऐसीडिटी होती है तो भी ठंडी अंजीर का सेवन करें यह आपको लाप देगा जिंक होने के कारण अंजीर आपके इसकिन की भी रक्षा करती है साथ ही आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाती है तो दोस्तों अंजीर का सेवन आज से आप भी करना शुरू कर दें और पाएं इसके पूर्ण स्वास्त लाव और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद